Hello student, this is Pankaj Dhiman, faculty member of SBS Law College Shri Ganganagar. We are studying uh, Code of Civil Procedure and Limitation Act 1963 and next question is what do you mean by the fair trial? तो आज हम जो है Fair Trial को यहाँ पे पढ़ेंगे। What is fair trial, fair trial and कैसे Fair Trial जो है क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस का एक हार्ट होता है, दिल होता है। तो Fair Trial जिसको हम निष्पक्ष कार्रवाई जो बोलते हैं, किस तरीके से की जाएगी और उसके बेसिक प्रिंसिपल वहाँ पे क्या होते हैं, बहुत ज़रूरी है। देखिए, सिविल प्रोसीजर हो चाहे क्रिमिनल प्रोसीजर हो, दोनों में ही कोर्ट का काम क्या है, एक Fair Trial conduct करना, एक निष्पक्ष जो है वहाँ पे कार्रवाई हो, दोनों पार्टीज़ के वहाँ के साथ वहाँ पे जस्टिस हो और किसी के साथ वहाँ पे बायस ना हो, पक्षपात ना हो और दोनों को अपनी बात को रखने का मौका वहाँ पे मिले। Every party should have opportunity of being heard वहाँ पे होना चाहिए। आ, तो सो Fair Trial जो है आपके पास यहाँ पे क्वेश्चन है। Fair trial has an important place in the administration of justice. तो कानूनी प्रक्रिया के लिए Fair Trial जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। Trial here means fair और Fair Trial. Trial का मतलब ही क्या है, Fair Trial है, निष्पक्ष ट्रायल है। Fair trial of the trial is necessary for the true and genuine justice. तो Fair Trial जो है बहुत ज़रूरी है एक सच्चे न्याय के लिए, न्याय के लिए। In matter of Ratiram versus State of Madhya Pradesh, it was held by Supreme Court that the fair trial is the heart of the criminal jurisprudence. तो Ratiram versus State of Madhya Pradesh के केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि जो Fair Trial है वो क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस की दिल और आत्मा है। Commissioner of Police Delhi versus Registrar Delhi High Court A R nineteen ninety seven Supreme Court, it was held by the Supreme Court that the proper and speedy trial of the cases is an important requirement of the administration of justice. तो इस केस में भी यही बोला गया है कि प्रॉपर और स्पीडी ट्रायल जो है किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है। तो Fair Trial तभी माना जाएगा जब वो स्पीडी ट्रायल हो, फास्ट हो, सिंपल हो, कोई पक्षपात वहाँ पे ना हो, किसी तरीके का किसी पार्टी को अपनी बात रखने का अगर मौका वहाँ पे नहीं मिलता है तो वो Fair Trial नहीं है। Nahar Singh Yadav versus Union of India A I 2011 Supreme Court का केस है। It was held by the Supreme Court that the criminal trial not only deprive a person of personal liberty but also deprive him of life. तो क्रिमिनल ट्रायल जो होता है एक पर्सन की जो आज़ादी को ही नहीं छीनता, उसकी ज़िंदगी को भी छीन लेता है। तो therefore trial should be free, fair and just. इसलिए जो ट्रायल जो होगा वो साफ़ सुथरा, फेयर होना चाहिए, जस्ट होना चाहिए, न्याय देने वाला होना चाहिए। Article 14, 20, 21 of the Constitution also indicate that fair trial. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर जो आर्टिकल 14, 20 और 21 है, ये भी Fair Trial की बात करते हैं कि Fair Trial बहुत इंपॉर्टेंट है, निष्पक्ष कार्रवाई बहुत ज़रूरी है। अगर Fair Trial नहीं होता है तो एक प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन जस्टिस नहीं है, वहाँ पे जस्टिस की जो है उम्मीद आप नहीं कर सकते हैं।
Requirement for the fair trial, तो Fair Trial के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है, कौन कौन सी चीज़ें जो है Fair Trial के लिए होनी चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में भी इसके बारे में लिख रखा है। सबसे पहले Fair Trial तभी माना जाएगा जब वहाँ पे एक स्पीडी ट्रायल हो, जल्दी जल्दी कार्रवाई हो, ये ना हो कि आज केस फाइल किया और उसका रिजल्ट जो है कोई 20-25 साल के बाद आए। तो यहाँ पे क्या होता है, वो वहाँ पे कहावत क्या है कि, अ, अगर डिले होता है तो it means कि जस्टिस वहाँ पे नहीं है, जस्टिस डिनाई, अ, जो है हो जाता है वहाँ पे। Justice delay means justice denied जो है आपके पास मैक्सिमम है कि अगर जस्टिस में जितनी ज़्यादा देरी होगी, न्याय में जितनी ज़्यादा देरी होगी, ये मान लीजिए कि कहीं ना कहीं आपको न्याय मिला ही नहीं। Fair trial should be speedy. Excessive and unnecessary delay in the trial render justice meaningless. तो जो Fair Trial हो वो हमेशा स्पीडी होना चाहिए, फास्ट होना चाहिए। अगर उसमें अननेसेसरी डिले किया जा रहा है तो कहीं ना कहीं वहाँ पे न्याय जो है उसका कोई मतलब वहाँ पे नहीं रह जाता है। State of Kerala versus Ranif A I 2011 Supreme Court का केस है। Uh, it was held right to speedy trial is a fundamental right. इसमें जो है आर्टिकल 21 के अंडर जो है बोला गया है, कोर्ट ने साफ बोला है कि फ-, आर्टिकल 21 के अंदर जो है राइट ऑफ स्पीडी ट्रायल भी आता है। मीन्स एक पर्सन को राइट है, ये उसका फंडामेंटल राइट है कि उसकी केस की जो हेयरिंग है वो स्पीडी हो, जल्दी हो। अगर, अ, जिसको न्याय मिलना है उसकी लाइफ टाइम में उसको जस्टिस मिल ही नहीं पाया तो उस जस्टिस का फ़ायदा क्या। Vakil Prasad Singh versus state of Bihar A I 2009 Supreme Court का केस है। It was held speedy trial has been considered a fundamental right of a person under article 21 of the constitution. तो ये मैंने आपको पहले बताया कि स्पीडी ट्रायल आपका एक फंडामेंटल राइट है और ये आर्टिकल 21 में कवर होता है। So it's your fundamental right also. Santosh Dey Archana Guha A I two thousand, A I R nineteen ninety four Supreme Court का केस है। It was held by the Supreme Court that excessive and unnecessary trial in the in the trial is a violation of the liberty of life and personal liberty under article 21 of the constitution. इस केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने साफ बोला था कि अगर किसी भी ट्रायल में जो है एक्सेसिव और अननेसेसरी, अननेसेसरली जो है डिले हो रहा है तो ये माना जाएगा कि आपके आर्टिकल 21 की वायलेशन वहाँ पे की जा रही है। तो एक निष्पक्ष कार्रवाई या एक Fair Trial तभी होगा जब उसमें स्पीडी ट्रायल होगा, अगर ट्रायल जो है स्पीडी होगा। दूसरा, opportunity of being heard for the both parties. तो दूसरी कंडीशन क्या है एक निष्पक्ष ट्रायल के लिए, स्पीडी, सॉरी, Fair Trial के, कि दोनों पार्टीज को अपनी बात रखने का मौका मिलना चाहिए, दोनों को सुनने का अधिकार, अपनी बात को सुनाने का अधिकार वहाँ पे होना चाहिए। Another essential element of the fair trial is to provide both the parties with a fair opportunity of being heard. This is the principle of natural justice which is protected under Article 14 of the Constitution. Under Article 14 of, of the Indian Constitution साफ बताया गया है कि principle of natural justice follow करना। प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस आपको ये बोलता है कि जब तक आप दोनों पार्टीज़ को अपनी बात रखने का मौका नहीं देंगे, आप किसी तरीके का वर्डिक्ट निर्णय वहाँ पे नहीं ले सकते हैं। For fair trial it is necessary that the both parties are given a fair opportunity of being heard. It is also called the principle of audi alteram partem. Administration law में ऑडी अल्टरम पार्टम आपने पढ़ा होगा। Abdul Shankar and company versus Union of India A I two thousand two Supreme Court का केस है। It was held by the Supreme Court that the order pass without giving an party a reasonable opportunity of being heard is liable to be set aside. अगर कोई ऐसा ऑर्डर जहाँ पे एक पार्टी को कोई ऑर्डर दे दिया गया, आ, दो पार्टी हैं आपस में किसी डिस्प्यूट में है, एक पार्टी को सुनने के बाद ही कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया, तो ऐसे ऑर्डर को सेट असाइड किया जा सकता है, उसके अगेंस्ट आप जा सकते हैं, क्योंकि जब तक आप दूसरी पार्टी को मौका नहीं देंगे तब तक कोर्ट कोई भी ऑर्डर वहाँ पे किसी भी पार्टी को नहीं दे सकते। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि दोनों पार्टीज़ को reason opportunity of being heard वहाँ पे मिले। In the matter of Divine Retreat Centre versus State of Kerala A I two thousand eight, Supreme Court का केस है, no order affecting any person should be passed without giving an opportunity of being heard. किसी भी ऑर्डर की पालना करना वहाँ पे जरूरी नहीं है जब तक दोनों पार्टीज को अपनी बात रखने का मौका वहाँ पे नहीं दिया गया है। सो, दूसरी इसेंशियल कंडीशन क्या है फेयर ट्रायल के लिए कि दोनों पार्टीज को अपनी बात को रखने का मौका वहाँ पे मिले और बिना दोनों पार्टी को सुने कोई भी डिसीजन कोर्ट नहीं कर सकती है। फेयरनेस ऑफ ट्रायल, फेयरनेस में क्या है कि निष्पक्ष होनी चाहिए पूरा ट्रायल। ट्रायल जो है वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए, अनबायस होना चाहिए, कोई बायस जो है पक्षपात वहाँ पे ना किया जाए, ये सारी चीज़ें जो है उस ट्रायल में होनी चाहिए। This is necessary for the transparency of the justice, the जज is expected. ये बहुत ज़रूरी है न्याय के लिए कि जज जो है उनसे एक्सपेक्टेशन की जाएगी do not lean toward any party, वो किसी विशेष पार्टी की तरह ज़्यादा झुकाव ना रखें। Do not hear a case in which the himself is a party in the which he is interested, या फिर उस केस में किसी तरीके की पार्टी या में वो केस को किसी तरीके के उस केस को हेयर ना करे जहाँ पे वो खुद भी एक पार्टी या उस केस में किसी तरीके से इंटरेस्टेड हो सकता है। This is called the principle of fairness. तो फेयरनेस तभी आएगी जब ये दो चीज़ें जो है जज फॉलो करेगा, ना तो किसी पार्टी के टूवर्ड ज़्यादा अपना झुकाव रखेगा और ना ही किस जिस केस में वो खुद इन्वॉल्व है जब खुद उसका कोई इंटरेस्ट है वहाँ पे वो उसको जज करे। In the matter of, uh, Board of the Control for the Cricket in India and the Cricket Association of Bihar, it was held by the Supreme Court that the no person can become a judge in his own case. तो यहाँ पे साफ बोला गया है कि कोई भी पर्सन जो है उस मैटर में जज नहीं हो सकता जहाँ पे वो खुद इन्वॉल्व है। No person can become a जज इन his own case, अपने ही केस में वो जज नहीं हो सकता है। और ये सारी प्रोसीडिंग जो है आपकी क्वाजी जुडिशियल प्रोसीडिंग में चलती है। जो भी ट्रिब्यूनल की प्रोसीडिंग्स होती हैं वहाँ पे भी ये सारे जो है प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस और प्रिंसिपल ऑफ फेयरनेस का जो है रूल यहाँ पे भी फॉलो किया जाता है। मनोहर मानिक राव Achole versus state of Maharashtra case है, it was held that the principle of natural justice also apply to the administration matter. तो जो एडमिनिस्ट्रेशन मैटर होते हैं, जो ट्रिब्यूनल मैटर होते हैं, ट्रिब्यूनल जो कोर्ट्स आपके पास होती हैं, उनको भी ये principle of natural justice follow करना ही होता है। The main object of the both the above principle of natural justice to prevent injustice, that is to prevent injustice. तो मेन ऑब्जेक्ट क्या है प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का? इनजस्टिस को वहाँ पे रोकना। Provision of article 20 of the constitution. Article 20 के प्रोविजन के आपको बताते हैं, ये आप देख लीजिए यहाँ पे किस तरीके से फेयरनेस में ट्रायल, ट्रायल में फेयरनेस होगी। तो Fair Trial तभी होगा, ये आपने ऊपर पढ़ लिया, जब स्पीडी ट्रायल होगा, दोनों को अपनी बात रखने का पूरा मौका मिलेगा, और तीसरा वहाँ पे फेयरनेस होगी। तो article 20 of the constitution has made the following provision regarding the trial and conviction. तो ट्रायल एंड कन्विक्शन से रिलेटेड आर्टिकल 20 भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का साफ बताता है कि कब ये Fair Trial माना जाएगा। जब no person shall be prosecuted and convicted of any act which at the time of commission was not an offence punishable under this code. इसको हम ex post de facto law भी बोलते हैं या retrospectively application of the law भी बोलते हैं। जो लॉ अब एप्लीकेबल नहीं है उस लॉ के बेसिस पे किसी को सजा नहीं दी जा सकती। It means कि किसी भी पर्सन को प्रोसिक्यूटेड या कन्विक्टेड नहीं किया जा सकता आ, उस एक्ट के लिए जो कि उस टाइम पे एक ऑफेंस नहीं था जब वो एक्ट किया गया था। तो उसी लॉ के अंडर उसको पनिश किया जा सकता है जहाँ पे वो एक्ट पनिशेबल है। अगर वो एक्ट पनिशेबल नहीं है तो उसको जो है वहाँ पे पनिश नहीं किया जा सकता है, या किसी पुराने लॉ में जहाँ पे वो एक एक्ट पनिशेबल था उसका यूज़ करके ऐसा किया, तो retrospective application of the law नहीं हो सकती और इसको ex post de facto law भी वहाँ पे बोलते हैं। दूसरा, अगर ऐसा होता है तो Fair Trial नहीं है। No person can be prosecuted and punished for the same offence for more than one. किसी भी पर्सन को प्रोसिक्यूट और पनिश जो है एक ही ऑफेंस के लिए दो बार नहीं किया जा सकता है। इसको principle of protection against the double jeopardy जो है बोला जाता है। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे no person can be compelled to give evidence against himself. Self incrimination को बोला जाता है। आर्टिकल 20 क्लॉज 3 में ये बताया गया है कि अपने ही अगेंस्ट आपको uh, जो है गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। और अगर आप खुद ही अपने अगेंस्ट गवाही देना चाहे, मीन्स आप खुद कन्विक्शन करना चाहते हैं, तो वो कोर्ट के सामने होगा और वहाँ पे जो जज या मजिस्ट्रेट होंगे वो आपको पहले ये वार्न करेंगे कि जो आप अपने अगेंस्ट जो कन्फेशन कर रहे हैं, जो अपने ही अगेंस्ट जो आप, आप एविडेंस दे रहे हो, ये आपके अगेंस्ट यूज़ होगा और उसके बेसिस आपको सज़ा हो सकती है। तो उसको मजबूर किसी तरीके से नहीं किया जा सकता है, वो अपने आप को प्लीड करने का ऑप्शन चूज़ कर सकता है। तो अगर उस पर ज़बरदस्ती दबाव बनाया जाता है कि वो अपने अगेंस्ट वो जो है वो कोई एविडेंस दे, अपने अगेंस्ट जो है वहाँ पे कोई आ, आ, बात बता दे, तो वहाँ पे फिर ये फ्री ट्रायल जो है नहीं माना जाएगा। This is known the principle protection against the self incrimination इसको बोला जाता है। तो नंदनी सतपथी वर्सेस पी एल धानी के केसेस में it has been confirm in the case, इस केस में भी इसको कंफर्म किया गया। Thus this is important principle of fair trial. This principle shall apply to all the following type of proceedings. तो Fair trial का जो प्रिंसिपल है और कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 20 में जो बातें लिख रखी हैं, ये सभी मैटर, चाहे वो सिविल मैटर हो, क्रिमिनल मैटर हो, एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर हो, सभी पे अप्लाई होता है। मीन्स Fair Trial तभी माना जाएगा जब चाहे वो सिविल मैटर हो, चाहे वो क्रिमिनल मैटर हो, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर हो, वहाँ पे स्पीडी ट्रायल हो, both opportunity should be opportunity of being heard हो, अनबाइस्ड हो वहाँ पे, और आर्टिकल 20 के अंडर जो है ex post de facto law use ना किया जाए, डबल जियोपार्डी वहाँ पे ना हो, और सेल्फ इंक्रिमिनेशन वगैरह वहाँ पे नहीं होती है, तो एक जो है Fair Trial उसको माना जाएगा। Thank you so much.